इस वीडियो में हम JavaScript Syntax के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, कभी भी कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो या नॉर्मल लैंग्वेज हो, जैसे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, इसे सीखने के लिए उसके सिंटैक्स को, रूल्स को जानना बहुत ज़रूरी है कि किस तरीके से इस लैंग्वेज पे काम कर सकते हैं। तो जावास्क्रिप्ट में भी कुछ ऐसा ही है। जावास्क्रिप्ट यूज करने के लिए आपको कुछ सिंटैक्स मतलब सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करने पड़ते हैं और उन रूल्स को फॉलो करके ही हम जावास्क्रिप्ट के प्रोग्राम्स को लिखते हैं। अब जैसे यहाँ पर कुछ रूल्स दिए हुए हैं, कैसे हम वेरिएबल्स को क्रिएट करते हैं। तो जावास्क्रिप्ट में वेरिएबल्स को क्रिएट करने के लिए हम या तो वेर यूज कर सकते हैं या तो लेट यूज कर सकते हैं। तो वेर एक्स का मतलब क्या है कि एक्स के नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करो। ऑलराइट, अब मान लेते हैं एक्स और वाई, ये दो वेरिएबल्स हमने बना दिए। अब इनको यूज कैसे करना है? अब यूज करने के लिए हम एक्स के अंदर फाइव की वैल्यू स्टोर कर देते हैं, वाई के अंदर हम सिक्स की वैल्यू स्टोर कर देते हैं और इन दोनों को ऐड करके जेड के अंदर हम इसको असाइन कर देते हैं, स्टोर कर देते हैं। तो ये तो कुछ एग्जाम्पल्स है जहाँ पर हमने कुछ सेट ऑफ रूल्स मतलब जावास्क्रिप्ट के सिंटैक्स को देखा। अब हम बात करते हैं कि सिंटैक्स में कौन-कौन सी चीज़ें आती है। सबसे पहली चीज़ आती है वैल्यू। तो जावास्क्रिप्ट के अंदर दो तरह के, दो टाइप के वैल्यू हो सकते हैं। एक तो हो सकता है फिक्स्ड और दूसरा हो सकता है वेरिएबल। फिक्स्ड का मतलब क्या है कि आपने कुछ, जैसे आपका नाम है, आपका नाम तो फिक्स होता है, या आपकी फॉर एग्जांपल एक महीने की सैलरी, वो तो उस महीने फिल फ़िलहाल फिक्स रहेगी, तो उसे हम कह सकते हैं कि फिक्स वैल्यू, ठीक है। और वेरिएबल क्या होता है, जैसे ऐसे वैल्यूज जो आप चेंज कर सको या चेंज करनी चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे आपकी सैलरी इस महीने हो सकता है या एक साल के लिए हो सकता है आपकी सैलरी पच्चीस लाख हो, लेकिन नेक्स्ट ईयर हो सकता है वो तीस लाख की सैलरी हो जाए। तो ये भी एक एग्जाम्पल है, उसे हम कहते हैं वेरिएबल। वेरिएबल हम उन चीज़ों को डिक्लेयर करते हैं जिसकी वैल्यू हमारे हिसाब से फ्यूचर में चेंज हो सकती है। तो चलिए लिटरल के एग्जाम्पल्स में सबसे पहला आता है जो इम्पोर्टेंट है, नंबर। और नंबर देखिए दो तरह के हो सकते हैं, एक हो सकता है विथ डेसिमल जिसमें जैसे टेन पॉइंट फाइव जीरो, और एक हो सकता है विदाउट डेसिमल जैसे वन जीरो जीरो वन। अगर स्ट्रिंग की बात करें तो स्ट्रिंग भी आप डबल कोट्स में लिख सकते हो या सिंगल कोट में लिख सकते हो। तो ये था हमारा लिटरल। लिटरल का मतलब क्या हो गया हमारा, यहाँ पर हमने देखा है फिक्स वैल्यूज, ठीक है। तो फिक्स वैल्यू को देखिए हम लिटरल कहते हैं और जो Variable Values को हम वेरिएबल्स ही कहते हैं, ठीक है। तो आपके जो वैल्यूज हो गए, दो तरह के जो वैल्यूज हो गए, उनको हम कहते हैं लिटरल्स और वेरिएबल्स, ठीक है। अब हम वेरिएबल्स की बात कर लेते हैं। वेरिएबल्स का देखिए बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल है। सपोज आप एक बुक लिख रहे हो, ठीक है, और उस बुक में स्टोरी में दो लोगों के नाम हैं, राम और श्याम फॉर एग्जांपल। तो अगर फर्स्ट नेम या फर्स्ट हीरो या फर्स्ट कैरेक्टर के अंदर आपने वैल्यू स्टोर कर दी राम, तो पूरे के पूरे आप जो बुक में जहाँ जहाँ फर्स्ट कैरेक्टर लिखा है आपने, वो उसे राम से कन्वर्ट कर देगा अगर आप फर्स्ट कैरेक्टर में राम का नाम यूज करते हो। अब फ़ायदा क्या है वेरिएबल्स का? समटाइम्स लेटर ऑन अगर आप उस बुक में राम की जगह उसको फॉर एग्जांपल मोहन करना चाहते हो, तो मोहन करने के लिए आपको हर जगह चेंज नहीं करना, सिर्फ first character equal to Ram की जगह वहाँ पर मोहन कर दोगे। तो इससे क्या होगा, पूरे बुक में या पूरे आपके प्रोग्राम में समझने के लिए आप समझो, या पूरे आपके वेब एप्लीकेशन में वो नाम चेंज हो जाएगा राम की जगह मोहन। तो this is called variable. तो वेरिएबल देखिए, जैसे हमने यहाँ पर लिया है लेट एक्स और x equal to six, later on बाद में हम एक्स की वैल्यू टेन भी कर सकते हैं। So this is called variable. All right. अब वेरिएबल के बाद हम बात करते हैं ऑपरेटर्स की। देखिए, कभी भी कोई कंप्यूटेशन करना हो, कुछ कैलकुलेशन करना हो, तो हम ऑपरेटर्स यूज करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे इंपॉर्टेंट और सिंपल ऑपरेटर है असाइनमेंट ऑपरेटर, जिसे हम कह सकते हैं इक्वल टू। अब जैसे यहाँ x इक्वल टू फाइव लिखा, तो जो इक्वल टू है हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर है। उसी तरीके से हमारे पास प्लस ऑपरेटर होता है होता है जो दो नंबर्स को ऐड कर देता है, माइनस होता है, मल्टीप्लाई होता है, डिवाइड होता है, मॉडुलस होता है, और भी बहुत तरह के ऑपरेटर्स होते हैं, greater than, less than, like that. आगे की वीडियो में हम उनको भी डिटेल्स में समझेंगे। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं जावास्क्रिप्ट के एक्सप्रेशन की। जब जब भी कहीं दोस्तों एक्सप्रेशन की बात होती है तो एक्सप्रेशन के अंदर बेसिकली क्या होता है, वैल्यू हो सकता है, वेरिएबल हो सकता है और ऑपरेटर हो सकता है। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन से और इसमें हमें एक वैल्यू आउटपुट में मिलता है, वो कंप्यूट करता है। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन को जो एक आउटपुट जनरेट करे उसे कहते हैं एक्सप्रेशन। अब जैसे यहाँ फाइव इंटू टेन है, तो यहाँ फाइव और टेन जो दोनों है क्या है आपके वैल्यू है, क्योंकि ये आपका चेंज नहीं हो रहा। लेकिन हो सकता है आप x इंटू टेन भी कर सकते हो, जहाँ पर x की जो वैल्यू है, x क्या है, एक वेरिएबल है, x की वैल्यू आप डिक्लेयर कर सकते हो, उसमें वैल्यू असाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर ये दोनों एक्सप्रेशन है, ये भी एक एक्सप्रेशन है और ये भी एक्सप्रेशन है। तीसरे एक्सप्रेशन में हमने स्ट्रिंग यूज किया है जॉन डो, और यहाँ पे हमने देखिए एक स्पेस दिया हुआ है। आने वाली वीडियो में हम इसको भी डिटेल में समझेंगे कि कंकैटिनेशन कैसे करते हैं। नेक्स्ट हमारा है कीवर्ड्स। देखिए, मैंने जैसे लास्ट वीडियो में भी शायद आपको बताया था, जावास्क्रिप्ट के अंदर कुछ रिजर्व वर्ड्स होते हैं। तो रिजर्व वर्ड्स से क्या होता है, ब्राउजर जो आपके जावास्क्रिप्ट कोड को रीड करता है उसे पता चल जाता है कि आप क्या कहना चाहते हो। जैसे अगर कहीं पर भी लेट लिखा हुआ है तो लेट का मतलब क्या है कि हम एक वेरिएबल को डिक्लेयर कर रहे हैं, एक या एक से ज़्यादा।
इक्वल टू, इक्वल टू का मतलब है कि हम असाइन कर रहे हैं। सो जैसे लेट यहाँ पर कीवर्ड हो गया। ऑलराइट, तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। देखिए वेर और लेट ये दो तरीके होते हैं वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए। डिफरेंस क्या है आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। नेक्स्ट हमारा है कमेंट्स। कमेंट्स भी मैंने आपको थोड़ा सा बताया था। कमेंट्स बेसिकली यूज होता है कि अगर आप कोई जावास्क्रिप्ट का प्रोग्राम लिख रहे हो और उस प्रोग्राम के अंदर आप कुछ ऐसी चीज़ें लिखना चाहते हो जो आउटपुट पे ना दिखे, लेकिन अगर आप कोडिंग को रीड करो तो कोडिंग को पढ़ते वक्त आपको समझ में आ जाए कि आपने ये कोड क्यों लिखा है। फॉर एग्जांपल अगर आपने जैसे x equal to five लिखा है तो यहाँ पर आप कुछ कमेंट दे सकते हो कि I have used x to store the first number. ठीक है, तो इस तरीके से आप कमेंट लिख सकते हो। तो कमेंट लिखने के लिए आप, आपको क्या करना है, ये डबल स्लैश लिखना है। तो डबल स्लैश लिखते ही इस लाइन में जितनी भी चीज़ें आगे आएंगी वो एक कमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा और कमेंट आपके ब्राउजर पे, आपके पेज पर डिस्प्ले नहीं होगा। अगर आपका कमेंट काफ़ी बड़ा है तो आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हो, फॉरवर्ड स्लैश स्टार और उसके बीच में जितनी चीज़ें मल्टी लाइन आप कमेंट डाल दो और उसके बाद ये स्टार स्लैश से इसे बंद कर दो, इसके बीच की सारी चीज़ें कमेंट में कन्वर्ट हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा है JavaScript Identifiers. देखिए आइडेंटिफायर्स को हम Names कहते हैं। जैसे कहते हैं ना कि आप आइडेंटिफाई करो आप कौन हो, तो आप यहाँ पर क्या है, आइडेंटिफायर का मतलब क्या है, आप जावास्क्रिप्ट का नेम। तो बेसिकली हम वेरिएबल्स के नेम देते हैं। तो जैसे कि let first name equal to Ram, let last name equal to Kumar. तो फुल नेम क्या हो गया, राम कुमार। ऑलराइट, तो यहाँ पर हम नेम, वेरिएबल के जो नेम देते हैं उसको कहते हैं आइडेंटिफायर। ठीक है, अब जो Names हम आ, कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, जो नेम हम देते हैं उसके कुछ रूल्स होते हैं। कोई भी जो नेम है वो आपका ए से जेड के बीच में स्टार्ट हो सकता है, डॉलर से स्टार्ट हो सकता है या अंडरस्कोर, इसके अलावा किसी और चीज़ से स्टार्ट नहीं हो सकता। मतलब अगर आप एक वेरिएबल ले रहे हो जिसमें स्टार्ट कर रहे हो किसी नंबर से तो वो गलत है। ऑलराइट, तो इसको भी डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे कि वेरिएबल्स के को डिक्लेयर करते वक्त हम किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। बट ओवरऑल आपको याद रखना है कि ये लेटर हो सकता है, डॉलर से स्टार्ट हो सकता है या अंडरस्कोर से। आप ये नहीं लिख सकते let one two three equal to hello या one two three equal to Ram, तो वन टू थ्री नाम का ऐसा वेरिएबल नहीं कर सकते। हाँ, ये कर सकते हैं ए वन टू थ्री, क्योंकि ए जो है आपका कैरेक्टर है और वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो। और इससे फ़ायदा क्या होता है, देखिए जो हमारा जो नेम है अगर वो नंबर्स में नहीं होता तो इससे आसानी से हम समझ सकते हैं कि ये जो है आपका, ये डिस्टिंग्विश कर सकते हैं आइडेंटिफायर को नंबर्स के साथ। ठीक है, अब एक और इम्पॉर्टेंट सिंटैक्स है हमारा जावास्क्रिप्ट का कि ये जावास्क्रिप्ट जो है केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव का मतलब क्या है कि ये जो लास्ट नेम है जिसमें एन कैपिटल है और ये जो लास्ट नेम है जो सारा का सारा स्मॉल केस में है, दोनों डिफरेंट है, ठीक है। ये केस सेंसिटिव होता है, मतलब अ स्मॉल ए बी सी और कैपिटल ए बी सी दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है। और जब उसी तरीके से लेट लेट जो है वो लेट के बराबर नहीं है, तो यहाँ पे कभी भी जब आपको यूज करना है लेट कीवर्ड तो ये सारे स्मॉल में होने चाहिए दोस्तों। और फाइनली जावास्क्रिप्ट में जब भी हम कोई सिंटैक्स लिखते हैं, वेरिएबल का आ, नाम देते हैं, तो हमें उसको लिखने के लिए कैमल केस यूज करना चाहिए। कैमल केस जानने से पहले हम ये देखते हैं कि और कौन-कौन से तरीके हैं जिसके थ्रू हम जावास्क्रिप्ट में वेरिएबल्स को लिख सकते हैं। पहला होता है हाइफन्स। तो हाइफन्स में देखिए फर्स्ट हाइफन नेम, मतलब फर्स्ट हाइफन नेम, ये एक यहाँ हाइफन यूज किया है, तो जितने भी वर्ड्स हैं उनके बीच में हम हाइफन दे सकते हैं। तो ये एक तरीका है जो यूज आप कर सकते हो। दूसरा है अंडरस्कोर, पहले वर्ड और दूसरे वर्ड, वर्ड के बीच में आप अंडरस्कोर दे सकते हो। तीसरा है आपका पास्कल केस। पास्कल केस भी आपका कैमल केस होता है, लेकिन ये अपर कैमल केस होता है, मतलब हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल होता है। और जो दूसरा लास्ट होता है हमारा लोअर कैमल केस, जो मैं प्रेफर करता हूँ, डब्ल्यू थ्री स्कूल्स प्रेफर करता है, और मोस्टली जितने भी डेवलपर्स हैं, और मैं रिक्वेस्ट करूँगा आप भी यही प्रेफर करो, lower camel case in JavaScript. तो लोअर कैमल केस में क्या होगा, पहला जो आप स्टार्ट करोगे लोअर से स्टार्ट करोगे, लेकिन फर्स्ट के बाद या जो भी आपका वर्ड है सेकंड वर्ड का जो पहला कैरेक्टर है वो कैपिटल में आप कर दोगे। तो कुछ इस तरीके से आपका वेरिएबल के नाम डिक्लेयर कर सकते हो आप। और लास्ट में हम बात करते हैं कैरेक्टर सेट। देखिए जावास्क्रिप्ट जो है यूनिकोड कैरेक्टर सेट को यूज करता है और इसकी लिस्ट आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। तो बस ये था दोस्तों, काफ़ी चीज़ें हमने इसमें मतलब इस JavaScript Syntax में पढ़ा है। वैल्यूज क्या होते हैं, लिटरल्स क्या होता है, वेरिएबल्स क्या होते हैं, ऑपरेटर्स क्या होते हैं, एक्सप्रेशंस क्या हो सकते हैं, और कीवर्ड्स क्या होते हैं, कमेंट्स क्या होते हैं, आइडेंटिफायर जिसे Names कहते हैं वो कैसे हम डिक्लेयर करते हैं, कैसे सेंसिटिव होता है जावास्क्रिप्ट, कैमल केस क्या होता है, कैरेक्टर सेट क्या होता है और कौन सा कैरेक्टर सेट जावास्क्रिप्ट में यूज करते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो क्लियर होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करें, और चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।